दुनिया की बड़ी वैकल्पिट चिकतसा प्रद्धितियों में से एक है होमियोपैथी जो 85 से अधिक देशों में प्रचलित है तथा ये 100 करोड से अधिक लोगों के विश्वास का प्रतीक है भारत में आज 3 लाग से ज्यादा रजिस्टर्ड होमियोपैथिक डॉक्टर 258 होमियोपैथी महाविद्याले 300 से अधिक होमियोपैथिक दवा निर्माता कम्पनिया हैं वर्ष 1796 लाइक क्योर्ज लाइक समय समयती होमियोपैथी के जनक सैम्वल हैनिमन ने आज से 226 वर्षपूर 1796 में लाइक क्योर्ज लाइक के मूल मंत्र के साथ इसे जर्मनी में प्रारंभ करते हुए ये सोचा भी नहीं होगा कि ये पद्धिती अगली सदी के हिंदुस्तान की चिकित्सा प्रणाली में मील का पत्थर स लगभग 200 वर्षपूर्वि जर्मनी मिशनरीज के माध्यम से ये भारत में प्रयोग के तौर पर लाई गई थी परन्तु आज होमियोपैथी दुनिया में सबसे अधिक विक्सित हिंदुस्तान में हो रही है आजादी का 75 वां वर्ष भारत अमरित महत्सव के रूप में मन 1940 पंजाब के महराजा रणजीत सिंग का इलाज होमियोपैथी के जनक सैम्वल हैनिमन के अनुयाई डॉक्टर होनी बर्गर ने सफलता पूरवक किया इसके बाद पूरे देश में इसकी ख्याती बढ़ने लगी खास तोर पर बंगाल में फैली हैजा की महामारी के रोप था इसलिए उन्हें भारती होमियोपैथी का जनक भी कहा जाता है। अधिती के बारे में ज्यान व्रिद्धी के लिए वर्ष 1881 में कोलकाता होमियोपैथी मेडिकल कॉलेज की स्थापना भी की गई। हिंदोस्तान में होमियोपैथी का सफर नामा। वर्ष 1948 संसद में होमियोपैथी चिकित्सा को माननेता देने का प्रस्ताओ पेश किया गया। वर्ष 1950 डॉक्टर केजी सकसेना को प्रथम राष्ट्रपती डॉक्टर राजेंदर प्रसाद का निजी चिकित्सक नियुक्त किया गया। 10 अपरेल 1905 डॉक्टर साम्यूल हैनिमन की जन्म दिवस पर विशेश डाग टिकट जारी किया गया। होमियोपैथिक वैधानी केवं स्वायत निकायों की स्थापना का दशक। 1970 के दशक में राश्ट्रियो होमियोपैथि संस्थान की स्थापना के उपरांत होमियोपैथि का विस्तार बहुत तेजी से हुआ। खास तोर से 1973-74 के दौर में जब संसद में होमियोपैथि चिकट साप पद्दिती को माननेता देने के लिए केंदरिये परिशद बनाने के लिए बिल पास हुआ। CCH यानि Central Council of Homeopathy की स्थापना अगस्थ 1974 में की गए। वर्ष 1975 कुलकाता में National Institute of Homeopathy एवं घाजियबाद में होमियोपैथि फार्मकोपिया लिबारटरी की स्थापना की गए। सरकारदवारा 1979 में CCRIMH केंदरिये भारतिये चिकट साप एवं होमियोपैथि अनुसंधान परिशद की स्थापना की गए। वर्ष 1978 में सभी वेकलपिक पद्धतीयों के विकास के लिए अलग-अलग अनुसंधान परिशदों का गठन किया गया। इसी समय होमियोपैथी के अनुसंधान विस्तार के लिए केंदरिय होमियोपैथी अनुसंधान परिशत का गठन कें। जिसमें से डॉक्टर डीपी रस्तोगी केंद्रिय अनुसंधान संस्थान नॉइडा प्रसिद्ध है होमियोपैथी दवाएं विक्सित करने के लिए। होमियोपैथी के शिक्षन के क्षित्र में पोस्ट ग्राजवेट स्तर की पढ़ाई शरू की। वर्ष 1995 में स्वास्थ मंत्राले के अधीन भारती चिकित्सा एवं होमियोपैथी विभाग बनाया गया। और वर्ष 2003 में इसका नाम बदल कर आयूरवेद, योग और प्राकृत चिकित्सा युनानी, सिध्ध और होमियोपैथी आयूश विभाग हुआ। माननी नरेंदर मोदी के 2014 में प्रधान मंत्री बनने पर वेकल्पिक चिकित्सा पद्धतियों को अधिक महत्व देने के लिए आयूश विभाग को अलग मंत्राले के रूप में स्थापित किया ग जोगत आठ वर्षों में 400 प्रतिशत तक बढ़ा। आयूश आयूश आयूर्वेदा, योगा, नेच्रुपैथी, युनानी, सिध्धा, सोवारेगपा, होमियोपैथी अपने अजादी की पसतर बर्ष का जशन अजादी की अमरिट महुच्चप की रूप में मना रहा है। यह रोजगार से लेकर सिक्षा और स्वास्टा जेश बनियादी विकास की सेट्र में आत्मनिभर होने का उच्चप है। आयूस मन्तालय भी इस अमरिट महुच्चप में शिक्चा की वैकल्पिक पढ़ट्यू के सेट्र में आत्मनिभर होने की गुरब से असूटा नहीं है। मन्तालय सभी वैकल्पिक पढ़ट्यू अठाट अयूर्वेत इनानी योग प्रकितिक चिक्चा सिध्धा सिवारिक पा एबंग हम्योपिथी की विकास में कर्यरत है। लेकिन इसकी लुकप्रियता आज संप्रण बिश्य की तुलना में भारत में सरबाधिक है। इस पढ़टी में जनजन का विश्वास भारत की कोने-कोने में उपलप्ठ चिकिच्चा केंडर के टट्र और उसमें आने वाले रुगियों की शेंखासे ही साबित होटा है। आयूस मनताले होमियोप्ठी चिकिच्चा पढ़टी के विकास और जनजन तक पुंसाने के लिए पढ़टिबट है। वर्ष 2021 में एक एतिहासिक पहल हुई। होमियोपैथी के लिए अलग से राष्ट्री होमियोपैथी आयोग का गठन। राष्ट्री होमियोपैथी आयोग देश भर में 258 कॉलेज की सहायता से होमियोपैथी की शिक्षा और प्रशिक्षन कराकर होमियोपैथी के चिकिच्चक तयार कर रहा है। होमियोपैथी की कुछ खास बातें। दीश में आज करोणों लोग होमियोपैथी आधारित चिकितसा से लाभान भित हो रहे हैं। ये दवाईयां दूद मुहें बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर आयो वर्ग को आसानी से दी जा सकती है। और सबसे बड़ी बात इन होमियोपैथी दवाओं का कोई गंभीर साइड एफेक्ट भी नहीं होता। साथ ही साथ कीमत कम होने से गरीब से गरीब इनसान भी इसे खरीदने में समर्थ है। पूरा इलाज रोगी के लक्षणों पर आधारित होता है। होमियोपैथी के विकास में योगदान के लिए देश के सरवच्च पुरसकारों में से एक पदमुश्री से साथ होमियोपैथिक चिकतसकों को सम्मानित किया जा चुका है। होमियोपैथी में बेहतर दवाओं की उपलब्धता के लिए सतत अनुसंधान किये जा रहे है। तथा दवाओं में प्रयुक्त किये जाने वाली ओशधी क्रिशी को भी प्रोचसाहित किया जा रहा है। ताकि देश में निर्मित दवाईयां वैश्विक फार्मा कोपियोल मानक के अनुरूप हो। शिक्सा तथा स्वास्ते देखबाल सेवाओं को जमिनिस्तर पर बढ़ाव देती है। इसे विश्वास्तर पर स्विकार्य बनाने और भारत को कलियान परियाटन के लिए एक मंतवयों के रूप में स्थापित करने पर भी जोर देती है। मंत्रालाई अपनी विभीन्न केंदर प्रव्यजित योजनाओ के माध्यम से भारत में होमियोपथी को लोगों की पसंद का केंदर बनाने तथा इसके विश्तार का समर्षन करता है। केंदरी होमियोपथीक अनुसंदान परिशद होमियोपथी में एक सिर्ष निकाई वैगनानिक अनुसंदान के विभीन्न पहलों में अनुसंदान के लिए जिम्यदार है। राष्ट्रिय होमियोपथी आयोग होमियोपथी की सिक्षा और प्राष्षिक्षन को बढ़ावा देने के लिए गठित हुआ है। और भारतिय चिकित्सा एवोम होमियोपथी पहसत शहिता आयोग दवाव की गुनोता मानकों की स्थापना के लिए जिम्मदार है। आईए आजादी के अमरित महोत्सव में होमियोपैथी के उप्योग को बढ़ावा देकर विश्व को उत्तम स्वास्थ की सोगात दे कि यूपे से देकरों को बड़ाई अर्णक। झाल झाल झाल